पार्ट दस, टिंगू की क्या गलती थी? टिंगू ने एक रात निश्चय किया कि कल से वह बहुत अच्छा लड़का हो जाएगा। हमेशा अच्छे काम करेगा और दूसरों की भलाई करेगा। दूसरे दिन सुबह वह जल्दी उठा। उसने सोचा, अभी से दूसरों का भला करना शुरू कर देना चाहिए। उसने देखा कि बड़े भैया अभी तक सो रहे हैं। देर तक सोना अच्छी बात नहीं है। फिर सोचा, सबसे पहले मैं भैया का भला करूँगा, उनमें जल्दी उठने की आदत डालूँगा। उसने भैया की रजाई खींचकर कहा, भैया उठो, देर तक सोना खराब बात है। भाई ने ऊ आ की और रजाई खींचकर करवट बदलकर फिर सो गए। टिंगू को तो भैया का भला करना ही था। वह ठंडा पानी ले आया और उनके मुँह पर डाल दिया। भैया चिल्लाकर उठ बैठे। उन्होंने टिंगू को दो चाटे जमा दिए। अब रोना भी ज़रूरी था। टिंगू थोड़ी देर रोता रहा। वह कहता जाता, हम तो भला कर रहे थे, उल्टे हमें मार पड़ गई। टिंगू थोड़ी देर टें टूं करके चुप हो गया। उसने सोचा, हमें निराश नहीं होना चाहिए, अच्छे काम करने में बाधा आती ही है। वह बड़ी देर सोचता रहा कि कि अब किसका भला करना चाहिए। उसके पिताजी की सिगरेट की डिब्बिया देखी। उसने मन में कहा, बस, अब पिताजी का भला करूँगा। सिगरेट पीना खराब बात है। पिताजी को सिगरेट नहीं पीने दूँगा। उसने सिगरेट का पैकेट उठाया और नाली में फेंक दिया। थोड़ी देर बाद पिताजी ने हल्ला मचाया, मेरा सिगरेट का पैकेट कहाँ गया? बड़ी देर बाद टिंगू ने कहा, मैंने नाली में फेंक दिया। पिताजी को गुस्सा आया, वह चिल्लाए, क्यों फेंक दिया? टिंगू ने कहा, बाबूजी, सिगरेट पीना खराब बात है ना। पिताजी को और गुस्सा आया। उन्होंने टिंगू को एक चाटा जड़कर कहा, उल्लू कहीं का, मेरा चाचा बनकर मुझे सारता है। टिंगू एक कोने में जाकर फिर रोने लगा। दो आदमियों का भला करने में तीन चाटे पड़ गए। उसने सोचा, अब क्या करूँ? इतना मैं बूढ़े बाबा ने पुकारा, टिंगू इधर आना। टिंगू ने कहा, हम नहीं आते। क्यों? बाबा ने पूछा। टिंगू ने कहा, पुस्तक में लिखा है कि अच्छे लड़के बुरे आदमी की संगति नहीं करते। हम अच्छे लड़के हैं, आप बुरे आदमी हैं। टिंगू की माँ ने सुना तो उन्होंने डांटा, क्यों रे, बाबा से इस तरह बोलते हैं, उन्हें बुरा आदमी कहता है। और माँ ने टिंगू की पीठ में एक घूसा मारा। उसने कहा, बाबा बुरे आदमी हैं हैं हैं, हजार बार हैं। उन्होंने कल पिताजी से छिपकर तुमसे लड्डू मांगकर नहीं खाए थे?
बात सही थी। डॉक्टर ने बाबा को ऐसी चीज़ें खाने की मनाही की थी। टिंगू की माँ घबरा उठी। पिताजी ने बातें सुन ली थी। उन्होंने बाबा और माँ को डांटा। टिंगू ने सोचा, यह भी अजीब बात है। मैंने अच्छा लड़का बनने की कोशिश की तो घर में लड़ाई हो गई। मुझे घूसे थप्पड़ पड़े, सो अलग। टिंगू ने सोचा, भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए। वह भगवान के चित्र के सामने खड़ा हो गया। आँखें बंद कर ली। वह हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगा, हे भगवान, दया निधान, तुम सब पर कृपा करते हो, सबकी इच्छा पूरी करते हो। सड़क पर वकील साहब के अहाते में अमरूद का पेड़ है, अमरूद पक गए हैं, उन्हें देखकर मेरी लार टपकती है, कमीज खराब हो जाती है, पर सड़क से उन तक मेरा हाथ नहीं पहुँचता। हे भगवान, तू उसकी एक डाल को सड़क की तरफ़ इतना झुका दे कि मैं अमरूद तोड़ सकूँ। टिंगू के बड़े भैया यह सब सुन रहे थे। उन्होंने पीछे से आकर टिंगू का कान पकड़ लिया। टिंगू ने घबराकर आँखें खोल दी। वह समझा कि भगवान ने ही कान पकड़ लिया है। देखा तो भैया खड़े हैं। भैया ने पूछा, क्यों रे, भगवान से चोरी में सहायता करने की प्रार्थना करता है? टिंगू ने कहा तो क्या हुआ? हमारी पुस्तक में कहानी है कि एक लड़के के लोटे से दूध गिर गया था। उसने भगवान से प्रार्थना की, उन्होंने उसका लोटा भर दिया। वह तो बच्चों के लिए ऐसा करते ही रहते हैं। यह सुनकर बड़े भैया खूब हंसे। उन्होंने टिंगू का कान ज़ोर से खींचा। अब टिंगू बड़ा परेशान हुआ। हर अच्छा काम करने पर चाटा पड़ जाता या कान खींचा जाता था। उसने सोचा, कुछ भी हो, मैं अच्छे काम करूँगा और अच्छा लड़का बनूँगा। स्कूल जाने का समय हो गया। माँ ने कहा, टिंगू स्कूल क्यों नहीं जाता? टिंगू ने कहा, अब मैं स्कूल नहीं जाऊँगा, घर पर ही मास्टर साहब का फ़ोटो सामने रखकर पढ़ा करूँगा। माँ ने पूछा, तू पागल हो गया है क्या? टिंगू ने कहा, मैंने एकलव्य की कहानी पढ़ी है। गुरु द्रोणाचार्य ने उसे शिक्षा देने से इनकार कर दिया था। तब उसने गुरु की मूर्ति बनाकर उसके सामने तीर चलाने का अभ्यास किया और सबसे आगे बढ़ गया। मुझे भी कल मास्टर साहब ने कक्षा से निकाल दिया था। मैं भी उनका फ़ोटो सामने रखकर यही पढ़ूँगा और कक्षा में पहला नंबर ले आऊँगा। माँ उसकी बात सुनकर हँसी। फिर सबने मिलकर उसे डांटा और स्कूल भेजा। टिंगू बस्ता लटकाए रोता रोता स्कूल पहुँचा। उसने आँसू पोंछ लिए। तय किया कि चाहे जो हो जाए अच्छे काम ज़रूर करूँगा। उसने पुस्तक में पढ़ा था कि जब गुरुजी दिखें उन्हें आदर से प्रणाम करना चाहिए।
उसने अपने शिक्षक के सामने जाकर कहा, प्रणाम गुरुजी। वह बरामदे में आते दिखे तो फिर उसने कहा, प्रणाम गुरुजी। छुट्टी में वह मैदान में दिखे तो फिर उसने कहा, प्रणाम गुरुजी। उसने दस बारह बार प्रणाम गुरुजी किया। इससे शिक्षक परेशान हो गए। उन्होंने समझा कि वह उनकी हँसी उड़ा रहा है। उन्हें गुस्सा आ गया। उन्होंने डांट कर कहा, क्यों रे, यह तूने क्या लगा रखा है? दिन भर प्रणाम गुरुजी करता है। जा बेंच पर खड़ा हो जा। उसकी कक्षा के लड़के उसे देखकर हंसने लगे। उसे बुरा लगा। उसका मन हुआ कि एक एक को पीटे। फिर उसने सोचा कि क्रोध करना अच्छी बात नहीं है। इसलिए उसने लड़कों से कहा, मैं अच्छा लड़का हूँ, इसलिए क्रोध नहीं करता। मुझे गुस्सा आ जाएगा तो तुम सबके मुँह तोड़ दूँगा। अभी सबको माफ़ कर रहा हूँ। इस पर लड़के और ज़ोर से हंस दिए। शिक्षक ने उसे कहा, बहुत बकबक कर रहे हो, जाओ, कक्षा से बाहर निकल जाओ। टिंगू बस्ता लेकर बाहर आ गया। वह थोड़ी देर तक मैदान में घूमता रहा, फिर घर आ गया। शाम को उसने जल्दी भोजन किया और तुरंत सोने लगा। उसकी माँ ने कहा, टिंगू, तू तो शाम से ही सोने लगा, पढ़ेगा नहीं। टिंगू ने लेटे लेटे कहा, अच्छे लड़के रात को ज़्यादा नहीं जागते हैं, वह जल्दी सो जाते हैं। माँ उसके पास आई। उन्होंने टिंगू का कान उमेड़ा। उसे उठाते हुए कहा, बड़ी बात बनाता है, पढ़ाई से जी चुराता है, चल पढ़ने बैठ। टिंगू जरा देर रोया, फिर पढ़ने लगा। वह सोचता रहा, मैंने आज दिन भर अच्छे काम करने की कोशिश की। प्रशंसा की बजाय मुझे चार तमाचे पड़े, दो घूसे पड़े, तीन बार कान उमेड़े गए, तीन बार डांट खाई, बेंच पर भी खड़ा किया गया, कक्षा में इसे, कक्षा से भी निकाला गया। पर मेरी क्या गलती है? टिंगू को कोई गलती समझ में नहीं आई। इस कहानी को पढ़ने वाले बताएँ कि टिंगू की क्या गलती थी। हरिशंकर परसाई।